नमस्कार दोस्तों, मैं गुरमीत कुजूरा। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ गेहूँ में खरपतनाशक। ये खरपतनाशक बथुआ आ गया इसमें, गाजर घास आ गया और पालक आ गई, सरसों आ गई। तो ये गेहूँ के अंदर मारनी बहुत ज़रूरी हो जाती है क्योंकि ये गेहूँ का नुकसान ही नुकसान है। मैंने देखा है, एक बार मैंने नहीं की इसमें स्प्रे पिछली बार, जिस बीघों में नहीं की तो वहाँ झाड़ का बहुत डिफरेंस है, सरसों हो गई इसमें। तो ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, आपको मैं एक बढ़िया सस्ता सुंदर है, मैं किसी भी कंपनी को प्रमोट नहीं करता, लेकिन मेरा जो प्रैक्टिकली है वो आपको दिखा रहा हूँ। इसमें मैं ये स्प्रे कर रहा हूँ मिल ग्रिप, पिछली बीस परसेंट है, पिछले साल भी मैंने यही की थी। इसमें मैं इनबॉक्सिंग करके आपको दिखा रहा हूँ। इसमें एक तो ये लिक्विड आएगी 200 ग्राम, एक इसमें पुड़ी आएगी, लगभग ये सौ एक सौ बीस रुपये का लगभग ये पैकेट आता है कंप्लीट। तो ये डेढ़ बीघे का है, डेढ़ बीघे में तो इसका खर्चा माने अपने पचास से लेके अस्सी रुपये तक लगभग खर्चा प्रति बीघे का आता है। तो पहले क्या ये दोस्तों, ये पानी में घोल लेनी है, अपने नाप पानी डाल लेना है, भी जैसे बीघे में कितनी ढोलकी डालनी है उसी हिसाब से कोई ले लेना है, मग ले लेना है, पानी डाल के उसमें ये पहले घोल लेना है, उसके बाद में ये लिक्विड डाल देना है। तो ये एक पानी लगाने के बाद, फर्स्ट पानी लगाने के बाद गेहूँ में आप इसकी स्प्रे कर सकते हो। और एक इसमें सर अगर जगह बाथू ज़्यादा है, बाथू या पालिक ज़्यादा है इसमें, तो गाजर घास भी है, तो थोड़ा नॉर्मल को तो वो ख़त्म कर देगी नहीं, उसमें अगर आप ये मिला लो टू फोर डी अठावन परसेंट, तो ये देख लो इसमें सरसों, मतलब कि आपकी गेहूं को कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन फसल आपकी दिक्कत नहीं आएगी कोई भी इसमें, और बढ़िया इसका रिजल्ट बढ़िया बन जाएगा। ये आप डाल लो इसमें और रिजल्ट अच्छा हो जाएगा इसमें। आप ये तीनों मिला के, ये आप पचास ग्राम प्रति डोल की, प्रति डोल की ये पचास ग्राम डाल सकते हो, चालीस से पचास ग्राम। और ये आपने डेढ़ बीघे में डालना है पैकेट, ये पूरा कंप्लीट करके पहले इसको घोल लेना है और फिर इसमें ये लिक्विड मिला लेना है। तो ये अपने हिसाब से जैसे जितनी डोलकी डाल रहे हो उसी हिसाब से पानी डाल लेना और मिला के ये अब डाल देना। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना। और अगर आप मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो भी लाइक शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।